दुनिया की आठ ऐसी जगहें जहां कभी रात नहीं होती, महीनों तक रहती है धूप। नंबर आठ, नुनावुट, कनाडा। कनाडा के नुनावुट शहर की आबादी महज तीन हजार लोगों की है। इस शहर में करीब दो महीने लगातार धूप रहती है। इस दौरान यहाँ के लोगों को रात देखने को नहीं मिलती है। वहीं सर्दियों में यह शहर लगातार तीस दिनों तक पूरी तरह से अंधेरे में डूबा रहता है। यह कनाडा के उत्तर पश्चिमी प्रदेशों में आर्कटिक सर्कल से दो डिग्री ऊपर स्थित है और कनाडा का दूसरा सबसे प्रमुख पर्यटन स्थल है, जहां पर बहुत सारे विदेशी टूरिस्ट घूमने के लिए आते हैं। नंबर सात, बैरो, अलास्का। ये शहर अलास्का में मौजूद है। आपको बता दें, बैरो में मई के आखिर से लेकर जुलाई के आखिर तक सूरज ढलता नहीं है। फिर इसके कुछ महीने बाद यानी सर्दियों में आप इसका उल्टा देखेंगे। नवंबर की शुरुआत में यहाँ अगले तीस दिनों तक अंधेरा रहता है। इस कंडीशन को पोलर नाइट्स भी कहते हैं। बर्फ से ढके पहाड़ों और दिलकश नजारों वाले ग्लेशियर्स के लिए फेमस इस जगह पर आप गर्मियों या सर्दियों में जा सकते हैं और इसका लुत्फ उठा सकते हैं। नंबर छह, फीनिक्स, यूएसए। पृथ्वी पर दूसरी सबसे ज्यादा धूप वाली जगह अमेरिका के फीनिक्स में है। फीनिक्स, जो कि एरिजोना की राजधानी है, यहाँ साल में तीन हजार आठ सौ बहत्तर घंटे धूप रहती है। इसे आमतौर पर सूर्य की घाटी के रूप में जाना जाता है और इसकी आबादी लगभग डेढ़ मिलियन है। ये जगह अपने गर्म दिनों के लिए सबसे ज्यादा फेमस है। यहाँ का तापमान जून और सितंबर में 40 डिग्री से भी ऊपर चला जाता है। 1990 में यह तापमान 50 डिग्री के रिकॉर्ड पर पहुंच गया था और ज्यादा तापमान की वजह से कभी-कभी यहाँ पर लोगों का रहना भी मुश्किल हो जाता है। नंबर पांच, स्वीडन। मई की शुरुआत से अगस्त के अंत तक स्वीडन में आधी रात के आसपास सूरज डूबता है और देश में लगभग चार बजे दोबारा दिन निकल आता है। ये एक ऐसा देश है जहां आपको साल के छह महीने तक सुबह देखने को मिल जाएगी। यहाँ टूरिस्ट एडवेंचर एक्टिविटीज जैसे कि गोल्फिंग, फिशिंग, ट्रैकिंग और भी कई चीजों में इन्वॉल्व होकर लंबा दिन गुजारा जा सकता है। प्रकृति का खूबसूरत नजारा देखने के लिए स्वीडन टूरिस्ट्स के बीच बेहद प्रसिद्ध है। यहां जाकर कुछ दिन बिताना एक अलग ही एक्सपीरियंस होता है, क्योंकि बिना रात के कहीं पर रहना एक अलग एक्सपीरियंस होता है। नंबर चार, आइसलैंड। ग्रेट ब्रिटेन के बाद आइसलैंड यूरोप का सबसे बड़ा द्वीप है और यह ऐसा देश भी है जहां आपको एक भी मच्छर देखने को नहीं मिलेगा। वहीं अगर हम सूरज की बात करें तो आइसलैंड में जून के महीने में सूरज कभी भी अस्त नहीं होता और रात में भी यहाँ ऐसा लगता है जैसे मानो दिन ही निकला हो। मतलब यहाँ पर सूरज ढलता ही नहीं और कहने के लिए रात होती है, बाकी हर जगह उजाला ही होता है। अगर आप इस खूबसूरत नजारे को बीच रात में भी देखना चाहते हैं तो आपको आर्कटिक सर्कल में एक्यूरेरी शहर और ग्रिम्सी द्वीप जाना पड़ेगा। नंबर तीन, सेंट पीटर्सबर्ग। रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में करीब दस लाख से अधिक लोगों की आबादी है। यह दुनिया का सबसे उत्तरी शहर है। यहाँ डेढ़ महीने तक सूरज होराइजन के नीचे इतना नहीं गुजरता कि आसमान में अंधेरा छा जाए। इसी कारण से यहाँ भी इस दौरान हमेशा दिन रहता है। यहाँ के लोग अंधेरा देखने को तरस जाते हैं और जब उन्हें नींद लगती है तो वह दिन में ही सो जाते हैं, क्योंकि अंधेरा तो यहाँ होता ही नहीं। यह सिचुएशन काफी अजीब होती है। नंबर दो, फिनलैंड, हजारों झीलों और द्वीपों की भूमि। फिनलैंड के ज्यादातर हिस्सों में गर्मियों के दौरान तिहत्तर दिनों के लिए सूरज देखने को मिलता है, जबकि सर्दियों के वक्त इसका उल्टा होता है। इस दौरान यहाँ अंधेरा छाया रहता है। इस नजारे को दिसंबर से जनवरी के बीच देखा जा सकता है, लेकिन ये उन्हीं हिस्सों में देखा जा सकता है जो आर्टिकल सर्कल में आते हैं। यह भी एक कारण है कि यहाँ के लोग गर्मियों में कम और सर्दियों में ज्यादा सोते हैं। यहाँ आप नॉर्दर्न लाइट्स, स्कीइंग और ग्लास इग्लू में रहने का लुत्फ उठा सकते हैं। नंबर एक, हैमरफेस्ट सिटी। नॉर्वे का हैमरफेस्ट दुनिया के सबसे उत्तरी शहरों में शुमार है और करीब 8000 लोगों की आबादी के साथ उत्तरी नॉर्वे में सबसे पुराने शहरों में से एक है। इस शहर में रात बारह बजकर तैंतालीस मिनट पर सूरज डूबता है और 40 मिनट के अंतराल पर फिर उगाता है। नॉर्वे अपनी खूबसूरती के लिए दुनिया भर में मशहूर है। यहाँ मई से जुलाई के बीच करीब छिहत्तर दिनों तक सूर्यास्त नहीं होता है। इस दौरान यहाँ पर कई सारे टूरिस्ट भी इस अनोखे दृश्य को देखने के लिए आते हैं, जो उनके लिए अनोखा एक्सपीरियंस होता है। अब यहाँ तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। धन्यवाद।